श्री गनेशाय नमह, अत श्री पद्म पुरानान तर्गत, माग मास महत्न्य तेस्वा अध्याय, लोम श्रिशी कहने लगे कि जिस पिशाच को देवध्युती ने मुक्त किया वो पहले द्रविर नगर में चित्र नाम वाला राजा था, वो बड़ा शूरवीर, सत्य परायन तथा पुरोहितों को आगे करके यग्यादी करता था, दक्षिन दिशा में उसका राज्य था और उसके कोश्धन से भरे हुए थे, उसके पास बहुत से हाथी घुड़े और रत थे और वह अत्यंत शोभा को प्राप्त होता था, बहुत सी स्त्रियों के साथ क्रीरा करता थ और अनेक यग्य उसने किये थे, वह नित्य अतित्यों की पूजा करता था और शस्त्र विद्या में निपुन था, ब्रह्मा, विश्नु, महेश तथा सूर्य की पूजा सदेव किया करता था, वह जंगल में भी स्त्रियों से घिरा हुआ क्रीरा किया करता था, एक बार वह पाखंडियों ने कहा कि हे राजन, शैव धर्म की महिमा सुनो, इस धर्म के प्रभाव से मनुष्य पाप को काट कर मुक्त हो जाता है, सब वर्नों में शैव मती मुक्ती देने वाला है, शिव की आग्या के बिना दान, यग्य और तपों से कुछ नहीं बनता, शिव का सेव तक होकर भस्न धारन करने, जटा रखने से ही मनुष्य मुक्त हो सकता है, जटा धारन करने तथा भस्न लेपन से ही मनुष्य शिव के समान हो जाता है, इसके बराबर कोई पुन्यन नहीं है, जटा, भस्न धारन किये हुए सभी योगी शिव की सद्रिश होते हैं, अंध, ज शिव पूजन में किसी बात का विचार नहीं है, तब से ही ब्रहमत्व प्राप्त होता है, जन्म से नहीं, इस कारण शैफ का दर्शन उत्तम है तथा शिव के सिवाए दूसरे देवता का पूजन न करें, शिव तपस्वी को विश्नु का त्याग करना चाहिए, विश्नु की मूर्ती का पूजन नहीं करना चाहिए, विश्नु की दर्शन से शिव का द्रोह उत्पन होता है और शिव की द्रोह से रौरवादी नरक मिलते हैं, इसी से भवसागर से पर होने के लिए विश्नु का नाम भी नहीं लेना चाहिए, शिव भक्तनी, शंग होकर जो शिव से वह के लाश में वास करता है, इसमें कुछ संदेल नहीं, इस धर्म का पालन करने वालों का कभी नाश नहीं होता, इस पाखंडी के ऐसे वचन सुनकर राजा ने मौह में आकर उनका धर्म रहं कर लिया और वैदिक धर्म को त्याग दिया, वो श्रुती, स्मृती और ब्राह है, और जो लोग नारायन का भजन करते थे उनको दुख देता था, पाखंडियों का मत ग्रहन कर राजावेद, वैदिक धर्म, व्रत, दान और दानियों को नहीं मानता था, अन्याय से दन देता वो कामी राजा सदास्त्रियों के समूल से घिरा रहता और क्रोट से भरा रह करता, बुरू तथा पुरोहितों के वचनों को नहीं मानता था, पाखंडियों पर विश्वास करता हुआ उनको गाव, हाथी, घोड़े और सुवर्नादी देता था, उनके सब कार्य करता, भस धारन करता और मस्तक पर जटा रखता था और जो कोई विश्णू का नाम लेत उसको मृत्यू का दन दिया जाएगा, यह दिंधोरा उसने पितवा दिया था, उसके भए से ब्राह्मनों तथा वैश्णूवों ने उस देश को छोड़ दिया और दूसरे देशों में चले गए, सारे देशवासी केवल नदी के जल से जीते थे, जीविका से दुखी होकर व्रिक्षादी नहीं लगाते थे, नहीं खेती बाड़ी करते थे, प्रजा अन्न के अभाव से गला सरा अन्न भी खा लेती थी, आचार विचार अगनी क्रिया सबको छोड़कर काल रूप की तरह वह राजा शासन करता था, कुछ काल पश्चात उस राजा की मृत्यू हो ग यह यमदूतों से अनेक प्रकार के दुख उठाता रहा, कहीं लोहे की कीयों पर से चलना पड़ा, कहीं जलते अंगारों पर चलना पड़ा, जहां सूर्य अतितीव्र था और नна कोई चाया का व्रिक्ष था कहीं लोहे के दंडों से पीटा गया, कहीं बड़े बड़े दातों वाले भीडियों और कुत्तों से काटा गया इस प्रकार दूसरे पाप्यों का हाहा कार सुनता हुआ वह राजा यम लोक में पहुचा इति श्री माग मास माहत्म्य तेस्वा अध्याय समाक्त हरे राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे